अविभाजित बिहार का एक मात्र अद्योगिक संस्थान बरौनी रिफाइनरी अपना गोल्डन जुबली वर्ष मना रहा है इसी कड़ी में देश के पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान गोल्डन जुबली समारोह में शिर्कत करने रविभार को बरौनी रिफाइनरी पहुंचे इस मौके पर बोलते हुए धर्मेंदर प्रधान ने बरौनी रिफाइनरी के उत्पादन ख्रमता को 6 मिलियन मेट्रिक टन पर एनम से बढ़ा कर 9 मिलियन मेट्रिक टन पर एनम करने की घोशना की साथे पेट्रो केमिकल से कॉम्पलेक्स लगाने और बिहार में 25,000 करोड का निवेश किये जाने की बात भी कही इसके लावा पेट्रोलिय मंत्री धर्मेंद प्रधान ने हल्दिया जगदिशपूर प्रक्रतिक गैस पाइपलैन इर्मान कारी को अतिशिग्र शूर किये जाने की बात कही जिसकी लंबाई बिहार में 6,500 किलो मीटर होगी जिसमें प्रात्मिक्ता क्याधार पर बरौनी फर्टिलाइजर को चालू किया जाएगा साथ में दुरगापूर बरौनी पत्ना मुझफरपूर एलपीजी पाइपलैन बनाया जाने की भी खोशना की बिहार में LPG कनेक्टिविटी सिर्फ 35% है इसको बढ़ा के आने वाले दो साल में राश्ट्रिय आवरेज तक लिया जाएगा ये सारे सेक्टर में पेट्रोलियम सेक्टर की देश की मुक्षे देश में ये सबसे बड़ा पहला रिफाईनाजी 64 में शुरू हुई थी बिहार और ज्यादा डिजर्व करता है इस मौके पर पेट्रोलियम मंत्री ने 400 विद्यारतियों के लिए कौशल विकास केंद्र का उधगाटन किया वहीं बरॉनी रिफाईनरी द्वारा नरसिंग ट्रेनिंग स्कूल खोलने की बात कही घरतलब है कि बरॉनी रिफाईनरी 15 जनवर 1965 को राश्टर को समर्पित किया गया था तब बरॉनी रिफाईनरी के उत्पादन श्मता मात्र एक मिलियन मिट्रिक टन पर एनम थी बरॉनी रिफाईनरी में LPG, पेट्रोल, डीजल, कैरोसेन, कोक, सल्फर समित अनएक तरह के पेट्रोलियम पदार्थों का उत्पादन होता है उमीद की जा सकती है कि पेट्रोलियम मंत्री के आगवन से बरॉनी रिफाईनरी के दिन लोटेंगे और बिहार का नाम राष्ट्री ओद्योगिक मानचित्र पर स्थापित होगा देश के पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र परधान सिर्फ गोल्डन जूबली समारों में शिर्कट करने बरॉनी रिफाईनरी ही नहीं पहुँचे उन्होंने यहां के स्रमिकों और मज़दूरों की सुधी भी ली और अफसरों को सीधे शब्दों में चेताबनी दी कि अगर कोई जुल्म या किसी तरह की ऐसी घटना जो इनके हक हुक के खिलाप हो वो बर्दास्त नहीं की जाएगी क्यामरा में नभय के साथ बरौनी रिफाईनरी बेगू सराई से राजेश राज डिडी न्यूस के लिए